Hello student, welcome back to my YouTube channel Arihant Lecturer. Guys, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एग्जामिनर जो थे कॉपी चेक करते हैं, आपकी कॉपी में क्या देखकर फुल मार्क्स देते हैं और क्या देखकर आपके नंबर काट देते हैं। कौन सी ट्रिक है जिसे मैं लगा दूंगा तो टीचर एक भी नंबर नहीं काटेंगे बल्कि मुझे बोनस अंक देंगे। तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा।
आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Board Exam Mein copy में टीचर क्या देखकर आपको फुल मार्क्स देते हैं। ठीक है, अगर आप क्लास टेंथ या ट्वेल्थ के छात्र हो, ठीक है, दोनों क्लास के लिए ये आप चाहे class tenth and class twelfth के छात्र हो, अगर आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है तो आप एक लकी इंसान हो। हंड्रेड टेन परसेंट मैं गारंटी देता हूं, मैं कॉपी खुद चेक करता हूं Board Exam के पिछले सात सालों से, और मेरा जो अनुभव उस पूरे अनुभव को और साथ ही साथ अन्य टीचर से जो मैंने बात किया है, एग्जामिनर जो कॉपी चेक करते हैं, कई बोर्ड की हमने जो शिक्षक होते हैं उनसे भी बात किया, जो उन लोगों ने बात बताया वो पूरी बात मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर आप टेंथ या ट्वेल्थ के छात्र हो और आपको Board Exam देना है, ठीक है, आपको Board Exam देना है तो आप अपना बीस से, ठीक है, बीस मिनट निकालकर इस पूरे वीडियो को वॉच कर लो। एंड वॉच कर लेते हो तो हंड्रेड टेन परसेंट मैं गारंटी देता हूं इस वीडियो को देखने के बाद आपके Board Exam में दस से पंद्रह नंबर बढ़ेंगे। ठीक है, दस से पंद्रह नंबर जो आपका करते हैं, कई सारे छात्र कहते हैं कि मैंने पेपर पचपन नंबर का कर कराया था, ठीक है, जब उनका रिजल्ट आ जाता है तो उनका केवल पैंतालीस मार्क्स आता है, तो यहाँ पे दस नंबर इनका कहाँ पे कटा, ठीक है, वो कहाँ करते, वो कौन सी गलती करते, क्या गलती करने से Board Exam में नंबर कट जाते हैं। अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता तो उसका उत्तर हम कैसे लिखेंगे, पूरी प्रोसेस हम वीडियो में देखेंगे। आपने अगर इस पे क्लिक किया है तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अपना दस से पंद्रह नंबर बढ़ाने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर आपको अंत तक देखना होगा। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं आज की इस धमाकेदार वीडियो को। सबसे पहले हम बात करेंगे कि Board Exam की कॉपी में टीचर क्या देखकर आपको फुल मार्क्स देते हैं, ठीक है, और क्या देखकर आपको फेल कर देते हैं, यानी कम नंबर देते हैं। ठीक है, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आप कमजोर से भी कमजोर छात्र हो तो भी मैं आपका दस से पंद्रह नंबर बढ़वाऊंगा, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, अगर आपकी हैंडराइटिंग खराब है तो कैसे लिखना है, ठीक है, बहुत सारे बच्चों के साथ ऐसी प्रॉब्लम होती है, हैंडराइटिंग उनका खराब होता है। Board Exam की कॉपी में मिलते ही हमें क्या करना है, ठीक है, जैसे ही हमें कॉपी मिले तो हमें क्या कौन सा काम करना है, ये चीजें हम देखेंगे। बहुत सारे छात्र गलती करते हैं, कोई भी क्वेश्चन का आंसर आधा आ रहा है तो क्या करें, ठीक है, कोई क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल नहीं आ रहा है तो क्या करें, ठीक है, तो मैं आपको बताऊंगा कि आप इस ट्रिक को लगा देना, इस ट्रिक को लगाओगे तो हंड्रेड टेन परसेंट, ठीक है, वो हंड्रेड वन परसेंट ये मैं गारंटी कहता हूं कि आपको नंबर मिलेगा, मैं दिलवाऊंगा। ठीक है, से कैसे लिखना है कि पूरा नंबर मिले, कौन सा ट्रिक लगाना है कि पूरा नंबर मिले, इस वीडियो में हम देखेंगे। किसी भी क्वेश्चन का आपको आंसर कितना लिखना है कि उस पर एक भी नंबर आपके ना कटे। ठीक है, इस ट्रिक से बीस से तीस नंबर फ्री में ज्यादा मिलेगा।
आपको जो छात्र कुछ नहीं पढ़े वो पंचानवे परसेंट मार्क्स गारंटी के साथ ये हंड्रेड टेन परसेंट गारंटी है कि वो लाएंगे, ठीक है, लेकिन उनको वीडियो अंत तक देखना पड़ेगा। तो आइए शुरू करते हैं एक एक चीज। पहला चीज जो टीचर आपकी कॉपी में देखता है वो क्या देखता है, ठीक है, टीचर कॉपी में क्या देखकर आपको पास या फेल करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि first impression is last impression होता है, ठीक है। सबसे पहले वो हैंड राइटिंग देखता है, क्योंकि हैंड राइटिंग आपकी आपको बताती कि आप पढ़ने में कैसे हो, ठीक है। आपकी शुरुआत के दो से तीन पेज हैंड राइटिंग बिल्कुल अच्छी होनी चाहिए। अगर हैंड राइटिंग अच्छी नहीं है, ठीक है, तो आपको किस ट्रिक से लिखना Board Exam Mein. सबसे पहले आप जिस प्रश्न को कर रहे हो वो खंड डाल देना है और सभी खंड के प्रश्नों को सीरियल से करने की कोशिश करना है और उस खंड में किस टाइप के प्रश्न है, ठीक है, वर्णनात्मक है तो वर्णनात्मक लिख देना, बहुविकल्पी तो बहुविकल्पी, अति लघु उत्तरीय प्रश्न है तो अति लघु उत्तरीय लिख देना, प्रश्नोत्तर संख्या डालना है, जो हिंट्स वगैरह दिया गया इस तरह से लिखना है, ठीक है। जहां पे ब्लैक पेन कुछ मेन चीजें आ गई, ठीक है, जो हाईलाइट चीजें होती है जिससे टीचर देखता है, जैसे जीवन परिचय लिख रहे हो तो उसमें क्या मेन होता है, उसमें जन्म, उनका जन्म, जन्म का सन मेन होता है, ठीक है, उनके माता पिता का नाम होता है, उनकी कुछ योग्यताएं मेन होती है, उसको आपको किससे लिखना है, ब्लैक पेन से लिखना है, ठीक है, और उसके टाइटल को इस तरह से और प्रश्नोत्तर संख्या जरूर डालना है। तो यहाँ पे उस तरह से मैंने लिखा और आपकी हैंडराइटिंग खराब है, ठीक है, तो आपको कैसे लिखना है, यहाँ पे शब्दों से शब्दों के बीच की दूरी एक पेन इतना आपको करना है, ठीक है। और देखो जहां पे ब्लैक की आवश्यकता हो, हेडिंग की आवश्यकता वहां पे डालना है। एंड दूसरा देखो, अगर हैंडराइटिंग खराब नहीं तो कैसे लिखना है, देखो सबसे पहले आप जिस भी एंगल पे लिखते हो उस एंगल पे लिखो और आप शब्दों से शब्दों के बीच की दूरी एक पेन इतना रखो और फर्स्ट दो से तीन पेज सुंदर लिखो और उसी प्रश्न को करो जो आपको अच्छी तरीके से आता है। आप कहोगे कि सर आप बोल रहे हो सीरियल से करेंगे तो अच्छा नंबर मिलता है। जी हाँ, क्योंकि एग्जामिनर फ्रंट पेज पे बार बार नंबर को चढ़ाता है और वो बार बार खोजेगा, उसे पर कॉपी चेक करने का पैसा मिलता है, तो आपकी कॉपी चेक करने में उसे समय लगेगा, ठीक है। तो आप सीरियल से करने की कोशिश करो, अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता तो उसके लिए जगह छोड़ दो। अगर आप कहोगे सर पहला दूसरा तीसरा क्वेश्चन नहीं आ रहा था तो हमें तब कहाँ से स्टार्ट करें, ये बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, ठीक है, तो आपको चौथा आ रहा तो चौथा से ही आप स्टार्ट कर दो, ठीक है। और या तो दूसरा कोई खंड करो, बाद में उसको सोच के करना। और यहाँ पे देखो हैंड राइटिंग शुरुआत के दो से तीन पेज अच्छा लिखोगे तो एग्जामिनर आपको नंबर भरपूर दे देगा, ठीक है, और वो समझ जाएगा कि ये जो बच्चा है वो पढ़ने में स्टूडेंट अच्छा है और उसी के हिसाब से आपको पूरे कॉपी पर औसत नंबर देता चला जाएगा, ठीक है। वो समझ, देखो कॉपी ही आपकी बताएगी कि आप कैसे हो, आप इस क्लास टॉपर हो, आप मॉनिटर हो, आप पढ़ने में बहुत अच्छे हो, लेकिन आपकी कॉपी वहां पे आप नहीं होते हो, आपकी कॉपी बताती कि आप कैसे हो पढ़ने में, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान देना है। एंड सादा पेज आपको भूल कर भी नहीं छोड़ना। बहुत सारे बच्चे होते कि एक को ये पेज भरा और ये वाला पेज छोड़ दिया, ठीक है, तो आप पेज छोड़ दोगे तो टीचर इसके आगे नहीं चेक करता है, ठीक है। तो उस केस में आपका क्या होता है, नंबर कम हो जाता है, फिर आप स्क्रूटनी का फॉर्म वगैरह भरते हो, नंबर तो बढ़ता है लेकिन आपको परेशान होना पड़ता है। ऐसे में आपको सादा पेज कभी भी कॉपी में भूलकर नहीं छोड़ना। अगर गलती से छूट भी जाता है तो उसे कट इस तरह से कर दो, ठीक है, या लिख दो सर आगे किया हूं ये छूट गया गलती से, तब आगे की कॉपी आपकी चेक हो जाती है, ठीक है।
और क्वेश्चन नंबर न लिखना। सबसे बड़ी गलती बहुत सारे छात्र करते हैं कि ये क्वेश्चन नंबर नहीं डालते, जिससे टीचर काफी परेशान हो जाता है और बहुत देर तक प्रश्न पत्र में मिलाता है कि किस क्वेश्चन का आंसर है, किस क्वेश्चन का आंसर है, और उसमें टाइम लगता है, ठीक है। तो जब, जब भी कोई टीचर टाइम देगा आपकी कॉपी में और उसे पर कॉपी चेक करने का पैसा मिलता है, तो कहीं ना कहीं आपके नंबर कम हो जाएंगे। टीचर को तो गुस्सा आएगा, ठीक है, गुस्सा आना एक नेचुरल चीजें है, तो उसे बार बार खोजने में उसे गुस्सा आएगा, ठीक है। तो आपको चीजों को प्रश्नोत्तर संख्या जरूर डालकर लिखना है, जैसे हमने बताया, और कॉपी में आपको कभी भी फालतू बातें नहीं लिखना। बहुत सारे छात्र, मैं इस भी इस बार कॉपी चेक कर रहा था तो बहुत सारे छात्र लिखते हैं प्रेम पत्र लिख देते हैं, ठीक है, लव स्टोरी लिख देते हैं, अपनी गालियां लिख देते हैं, ठीक है, इत्यादि चीजें लिखते हैं जिसका एक भी नंबर नहीं करता, उसे सीधे फेल किया जाता है। क्या किया जाता है? सीधा का सीधा फेल किया जाता है। तो आप ऐसी गलती मत करना, ठीक है। अगर चीजें नहीं आती तो उसको कैसे लिखना है वो ट्रिक मैं आपको बताऊंगा। बहुत सारे छात्र ये कहते हैं कि क्या सर ज्यादा पेज लिखने से ज्यादा नंबर मिलता है क्या? चीजें मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं कि कभी भी आपको ज्यादा पेज लिखने से ज्यादा नंबर नहीं मिलता, ठीक है। मैं बताऊं आपको, अगर आपके Board Exam Mein आ गया कि गांधी जी ने कितने आंदोलन चलाए गए थे, ठीक है, तो कोई बच्चा जो है कि वो पूरा भरपूर पढ़कर गया है कि गांधी जी के तीनों आंदोलन की पूरी डिटेल्स पढ़कर गया है, तो वो क्या करेगा कि गांधी जी के तीनों आंदोलन को लिखेगा, उसके बाद उसकी पूरी डिटेल्स एक एक हेडिंग में डालकर लिख देगा, ठीक है। और ये क्वेश्चन कितने मार्क्स का है? दो मार्क्स का, और इसकी वर्ड लिमिट कितनी होगी? पच्चीस, ठीक है। लिमिट इसकी कितनी है? पच्चीस है, ठीक है। और आप कितना लिख दिए? आप लिख दिए सत्तर वर्ड। सत्तर वर्ड आप लिखोगे तो आपको सबसे पहले तो टाइम वेस्ट होगा, ठीक है। यहाँ पे आपका टाइम वेस्ट हो गया और जो क्वेश्चन आगे आ रहा वो भी आपको छूटने का चांस हो गया, ठीक है। छूटेगा हंड्रेड टेन परसेंट जब इस पे आप समय दोगे तो, ठीक है। तो देखो, कभी भी आप जितना नंबर का क्वेश्चन जितने में कहा है, जैसे दो नंबर का है तो पच्चीस से तीस वर्ड लिख सकते हो, चार नंबर का है तो उसे साठ वर्ड लिखो, पचास वर्ड लिखो, यानी जितने नंबर का है उतना पूछा गया उतना ही लिखना है, उससे ज्यादा पेज लिखने से कोई मतलब नहीं होता है, आपके समय का बेकार होगा, ठीक है। गांधी जी का तीनों आंदोलन है तो तीनों आंदोलन लिख दो, ठीक है, उसके सन लिख दो और इसकी पूरी डिटेल्स लिखने की जरूरत नहीं। अगर छह मार्क्स का होता तो पूरी डिटेल्स हमें लिखनी पड़ती, ठीक है। तो आपको कभी भी ज्यादा पेज लिखने से ज्यादा मार्क्स नहीं बढ़ता, ठीक है, इसमें आपका नुकसान होता है। तो ये चीजें तो क्लियर होगी, आप ज्यादा पेज नहीं लिख कर आओगे। ये नेक्स्ट बात कर लेते थे कि प्रश्न का आंसर लिखने के बाद आपको थोड़ी गैप करनी, ठीक है। आप एक क्वेश्चन को, ठीक है, एक क्वेश्चन को क्या किया, एंड किया, एक दो तीन लाइन आपको छोड़ने के बाद ही प्रश्नोत्तर संख्या डालना है, ठीक है। प्रश्नोत्तर संख्या कितने लाइन छोड़ने के बाद, तीन लाइन छोड़कर गैप करने के बाद ही डालना है। अगर कहीं जैसे जीवन परिचय लिखना है तो यहाँ पे आपको चार लाइन नीचे बचा है, ठीक है, तो आपको चार लाइन से स्टार्ट नहीं करनी है, जीवन परिचय सीधे एक पेज से, पत्र लेखन यहाँ से स्टार्ट नहीं करनी है, ठीक है। उसके लिए यहाँ पे एक क्वेश्चन समाप्त हो गया, ठीक है। अब इस क्वेश्चन के बाद हमें दूसरा क्वेश्चन लिखना है, तो हमें यहाँ पे तीन लाइन का गैप करने के बाद ही प्रश्नोत्तर संख्या डालेंगे। ऐसे में एग्जामिनर को ये पता चलता है कि यहाँ से आपने नेक्स्ट पेज किया और देखने में चीजें सुंदर लगती है, ठीक है। तो ऐसा गलती आपको नहीं करना है और ना ही कभी यहाँ से अगर पत्र लेखन शुरू करना है तो उसके लिए नया पेज लेना पड़ेगा, ठीक है। इस तरह का उसमें कुछ लिखा ना हो, उसके लिए नया पेज लेना होगा, एप्लीकेशन लिखना है तो नया पेज लेना है, ये नहीं कि दो तीन लाइन बच गया और यहीं से हम प्रश्नोत्तर संख्या डालकर लिखना स्टार्ट करें, ऐसी गलती आपको नहीं करनी, ठीक है। गैप जरूर देना है। एंड Board Exam की कॉपी में आपको पैसा और इमोशनल बातें लिखने से नंबर मिलता है क्या? बहुत सारे छात्र ये कहते हैं, और आपने Board Exam की कॉपी में देखा होगा कि बहुत ज्यादा लोग पैसा लगाते हैं, तो पैसा लगाने का क्या फायदा है, क्या पैसा लगाने से नंबर मिलता है क्या? जी नहीं। देखो, इमोशनल बातें लिखने से कि सर मुझे दया कर दो, मैं पूरे साल पढ़ नहीं पाया, हमारे पास ये मजबूरी थी, वो मजबूरी थी, तो इससे एक भी नंबर नहीं बढ़ता, ठीक है। ये आप क्लियर समझो कि एक भी नंबर नहीं बढ़ता। वहीं अगर आप इमोशनल बातों की जगह पे रिलेट कुछ उस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ ना कुछ कीवर्ड अपने शब्दों में बनाकर लिखा है तो उसके नंबर मिल जाएंगे। बट आप अगर इमोशनल बातें लिखते हो कि सर हमारे पास ये मजबूरी थी, वो मजबूरी थी, मैं पढ़ नहीं पाई, मैं पढ़ नहीं पाया, मुझे पास कर दीजिए, आपका हाथ पैर पकड़ता हूँ, तो टीचर कभी लिख कर आपको पास नहीं कर देगा, ये आप लिखित ले लो, ठीक है। मैं खुद नहीं पास करता। तो Board Exam की कॉपी में आपको पैसा बिल्कुल भी नहीं रखना है। टीचर कॉपी का पैसा रख लेता है लेकिन आपको एक भी उसके नंबर नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो आप कोशिश करो कि जितना हो सके कोई भी पूरे प्रश्न को अटेम्प्ट करने की कोशिश करो, पूरे प्रश्न को करने की कोशिश करो, नहीं आता उसे बना कर लिखो। तीन घंटे पंद्रह मिनट पूरे साल आप तो कुछ ना कुछ पढ़े होगे, या जिस दिन एग्जाम था उस दिन कुछ क्वेश्चन बैंक पढ़कर गए हो तो उसके भी क्वेश्चन के आंसर आते हैं, ठीक है, उस चैप्टर से रिलेटेड आते हैं, उस चैप्टर से रिलेटेड आपने कुछ क्लास में सुना वो आते तो आप उसे लिखो, नंबर आपको मिलेंगे, ठीक है। अगर सादा पेज छोड़कर आओगे तो एक भी नंबर नहीं मिलेगा, आपको सीधा फेल कर दिया जाएगा। आप एक लाख रुपया भी रख दोगे ना तो कोई टीचर आपको लिख कर पास नहीं करेगा, क्योंकि ये चीजें बोर्ड के खिलाफ है, इलीगल है, ठीक है। तो ये चीजें होगी। और आपको मैं बता दूं कि जो प्रश्न आधा आता है उसका आंसर लिखे कि नहीं लिखे। देखो एक चीजें मैं आपको यहाँ पे क्लियर करूंगा, अगर एक क्वेश्चन आपका फाइव मार्क्स का है, कितने मार्क्स का है, फाइव मार्क्स का है, ये आपको आधा आ रहा है, ठीक है, आधा आप लिखोगे तो आपको ढाई नंबर मिलने का चांस है, ठीक है, आधा लिखोगे तो दो नंबर मिलेंगे, दो नंबर मिलेंगे, बट अगर आप इसको छोड़ दोगे, कुछ नहीं लिखोगे तो एक भी नंबर नहीं मिलेंगे। तो इस सिचुएशन में अगर कोई क्वेश्चन आधा आता तो भी उसका आंसर लिखना है, ठीक है। और जिस प्रश्न का उत्तर बिल्कुल नहीं आता उसका आंसर इस ट्रिक से लिखना, टीचर खुश होकर पूरा नंबर देगा, ठीक है। कैसे लिखना है, जैसे आपके Board Exam Mein ओम का नियम आ गया, ठीक है, तो आपको लिखना है कि ओम के नियम के अनुसार, मैं आपको एग्जाम्पल एक बता रहा हूँ, ठीक, जैसे आपको Board Exam Mein ओम का नियम आ गया या हिंदी के पेपर में कोई क्वेश्चन नहीं आता, तो आपको इस तरह से लिखना ओम के नियम के अनुसार, यानी ओम का नियम यह कहता है डैश डैश डैश, उसे ओम का नियम कहते हैं। अब डैश डैश की जगह पे आपको क्या लिखना है, अगर देखो आपको ओम का नियम पता है कि आर बराबर we by आई होता है, ठीक है, अगर ये चीजें पता है तो आप इसका एग्जाम्पल लिख सकते हो कि we by आई के अनुपात को ओम का नियम कहते हैं। अगर ये भी नहीं पता है तो आप इससे रिलेटेड कुछ अपने शब्दों में लिख दो, ठीक है, इससे रिलेटेड या विज्ञान से रिलेटेड या फिजिक्स से रिलेटेड कुछ भी आता है इस चैप्टर से रिलेटेड जो भी आप जानते हो, जैसे भौतिक गुण, ताप, दाब, ये सब कुछ भी आता है ना, तो यहाँ पे लिख दोगे तो अगर दो नंबर का है तो आपको एक नंबर मिलने के चांस है, मिलेगा एक नंबर, ठीक है। तो इस तरह से आपको अगर हिंदी ही मान लेते हैं कि हिंदी का पेपर आपके Board Exam Mein आ गया, ठीक है, जैसे ये हिंदी का पेपर है तो इसमें अगर आपको ये जैसे कि यहाँ पे खंड ब वर्णनात्मक टाइप के प्रश्न आते, अगर इसमें से आपको संदर्भ नहीं पता इसका, इसका पूरा भी रेखांकित अंश की व्याख्या ये नहीं आ रहा, तो आप इसको क्या करोगे अपने शब्दों में, जिससे रेखांकित अंश का अगर इसी को भी लिख दोगे तो भी एक नंबर मिलेगा, दो नंबर का इसको भी लिख दोगे तो एक नंबर मिलेगा, अगर टीचर अच्छा है तो दो का दो पूरा दे देगा, ठीक है। और गद्यांश का संदर्भ लिखना, अगर इसका शीर्षक पाठ का नाम नहीं है, इससे रिलेटेड अगर आपको मिलता जुलता कुछ लगता है तो गलत ही लिख दो, लेकिन पूरा ब्लू पेन से लिखो, ठीक है, तो उसके आधे नंबर मिल जाएंगे। लिखोगे प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के, ठीक है, हिंदी के गद्य खंड में संकलित किस पाठ से लिया गया, पाठ का नाम और लेखक का नाम गलत करोगे एक नंबर कटेगा, और, और तो आपका सही है तो आपको एक नंबर मिलेगा, ठीक है। अमृत की याद दिलाकर हमारे मृत प्राण शरीर में नए प्राण फूंक दिए, इस तरह का क्वेश्चन आ जाएगा तो उससे मिलता जुलता आप इसमें से कुछ लिख दो, ठीक है, लिख दोगे तो आपको नंबर एक नंबर मिलेगा। लेकिन कोई भी क्वेश्चन आपको Board Exam Mein छोड़ना नहीं है, अगर छोड़ कर आओगे तो एक भी नंबर नहीं मिलेगा, उससे रिलेटेड कुछ भी लिख कर आओगे तो नंबर मिलेगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेगा नेक्स्ट वीडियो में।